सो हेलो दोस्तों, तो कैसे हैं आप सब। Intraday Bulls में फिर से आपका स्वागत है। तो आज की इस वीडियो में मैं आपके लिए फिर से काफ़ी अच्छे अच्छे स्टॉक्स को लेके आया हूँ जो कि काफ़ी अच्छा परफॉर्म करके आपको दे सकते हैं स्विंग ट्रेड या पोजिशनल ट्रेड में। अगर आपको लगता है कि मेरे चैनल से आपको हेल्प मिल सकती है तो ज़रूर मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए, वीडियो को लाइक कीजिए और बेल आइकन को दबाइए। तो मैंने पहले की वीडियोस में आपको बताया था एच आई एल के बारे में। मैंने बताया था अगर ये फ्लैग टाइप का पैटर्न का ब्रेक मिलता है तो जो ऊपर वाला जो रेजिस्टेंस लाइन वो पहला टारगेट होगा। आप देख सकते हैं कि हमारी ये कंसोलिडेशन के बाद कितना अच्छा यहाँ पर टारगेट अचीव हो रहा है। तो आपको लगता है ज़रूर मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए। और मैंने बताया था मैक्स हेल्थ केयर के बारे में, आप देख सकते हैं उसने भी काफ़ी अच्छा परफॉर्म किया ये एक्यूमुलेशन के बाद। तो काफ़ी अच्छा स्टॉक ये हो सकता है ट्रेड करने के लिए। अगर आपने वीडियो को नहीं देखा तो आप जाके पहले की वीडियोस को चेक कर सकते हैं। और नीचे मैंने डिस्क्रिप्शन में मैंने अपने टेलीग्राम ग्रुप का भी लिंक दिया हुआ है और काफ़ी सारे वीडियोस जो मैंने बनाए हैं उनका भी लिंक वहाँ पर है। अगर आपको लगता है आपको चेक करना चाहिए तो ज़रूर आप जाके चेक कर सकते हैं। तो जो पहला स्टॉक है वो है गुजरात गैस। मैंने पहले की वीडियोस में आपको बताया है कि अगर जो ऊपर वाला जो लेवल है उसका ब्रेकआउट हमें मिलता है तो काफ़ी अच्छा स्टॉक हो सकता है ये ट्रेड करने के लिए। सिंपली पहला टारगेट ये होगा। अगर कल आपको लगता है कि इसमें बुलिश ट्रेंड आ रहा है तो आप बाय कर सकते हैं यहाँ पर स्विंग ट्रेड के लिए। जो ऊपर वाला टारगेट ये हो सकता है सेवन थर्टी वन हो सकता है। सिंपली आप स्टॉप लॉस अपना सेवन हंड्रेड थ्री के नीचे आप लगा सकते हैं। तो ये इसमें ज़्यादा कुछ है नहीं इसमें बताने के लिए। मैंने पहले के वीडियो में पूरा एनालिसिस किया हुआ है इसके बारे में, अगर आपको चेक करना है तो चेक कर सकते हैं। तो मैंने आपको बताया था सी एस बी बैंक के बारे में। ये पैटर्न जो फॉर्म हो रहा है सिमिलर, ये देख सकते हैं कितना बड़ा यहाँ पर विक हमें देखने को मिला। अगर इसका मिलता है हमें ब्रेकआउट तो ये भी काफ़ी अच्छा स्टॉक हो सकता है आपको ट्रेड करने के लिए। इसके बारे में मैंने पहले की वीडियोस में मैंने आपको बताया है। तो आपको लगता है इसे चेक करना है तो चेक ज़रूर आप कर सकते हैं। तो जो अगला स्टॉक है वो है DEEPAK NITRATE। ये काफ़ी अच्छा स्टॉक है, मैंने काफ़ी टाइम से पोर्टफोलियो में इसे ऐड करके रखा हुआ है। अगर आपको इसे ट्रेड करना है तो मैं आपको बताता हूँ कैसे आप ट्रेड इसे कर सकते हैं। आप देख सकते हैं जो ये एक लेवल था वो काफ़ी इंपॉर्टेंट एक सप्लाई जोन यानी कि एक रेजिस्टेंस लेवल था। सिमिलर वे में जो नीचे वाला ये रेजिस्टेंस था ये अब सपोर्ट की तरह काम कर रहा है। जैसे आपको पता है मार्केट अगर कोई भी रेजिस्टेंस को तोड़ता है वो ब्रेकआउट के बाद सपोर्ट की तरह काम करना स्टार्ट कर देता है। सिमिलर वे में आप यहाँ पर देख सकते हैं जो ट्रेंड लाइन मैंने मार्क किया है ये भी काफ़ी अच्छा एक रेजिस्टेंस की तरह काम कर रहा है। और ऊपर वाला जो लाइन मैंने बताया जो रेजिस्टेंस की तरह काम कर रहा है, यहाँ पर भी आप देख सकते हैं कि जो रेजिस्टेंस की तरह काम कर रहा है।
तो ट्रेड आपको कहाँ लेना है, जैसे कि मैंने बताया आपको कि जो सपोर्ट सॉरी जो रेजिस्टेंस ब्रेक होते हैं वो सपोर्ट की तरह काम करते हैं। तो जो ये कैंडल फॉर्म हो रहा है, अगर कल हमें रिटेस्ट इसमें देखने को मिलता है, सिमिलर सेटअप ऐसा ICICI bank में फॉर्म हुआ है, उसमें भी मार्केट ने ब्रेकआउट के बाद दो रेड कैंडल का रिटेस्ट दिखाया, वो भी काफ़ी अच्छा स्टॉक हो सकता है आपको ट्रेड करने के लिए। मैंने कल के वीडियो में उसे डाला हुआ है। अगर इस लेवल पे भी हमें रिटेस्ट मिलता है इस लेवल पे, तो काफ़ी अच्छा स्टॉक होगा ये आपको ट्रेड करने के लिए। अगर आपको टारगेट्स वगैरह निकालना है तो सिम, सिंपली आप सीपीआर यूज़ कर सकते हैं या पाइवट पॉइंट या कैमरिला या फिबोनाची रिट्रेसमेंट। अगर हमें जो रेजिस्टेंस लेवल है उस पर सपोर्ट सॉरी उस पर रिटेस्ट नहीं मिलता है तो ये स्टॉक कहाँ दे सकता है आपको रिटेस्ट। अगर इस कैंडल के 50% के वाले एरिया तक में भी रिटेस्ट आपको मिलता है, इस लेवल तक में भी रिटेस्ट मिलने को मिलता है आपको, तो ये भी काफ़ी अच्छा टारगेट आपको दे सकते हैं। जो पहला रेजिस्टेंस आपके सामने आएगा वो ये होगा। तो काफ़ी अच्छा स्टॉक है, काफ़ी सिंपल एनालिसिस था, आशा करता हूँ आपको समझ में आ रहा होगा। जो अगला स्टॉक है वो है टेक महिंद्रा। मैंने बताया था आपको जो ये ट्रायंगल पैटर्न में ट्रेड को लेने के लिए, अगर ये आपने ट्रेड लिया होगा तो यहाँ पर भी काफ़ी अच्छे टारगेट अचीव हुए होंगे आपको। यहाँ पर काफ़ी अच्छा रिस्क रिवॉर्ड देखने को हमें मिल रहा है। मैंने बताया ये लेवल एक रेसिंग की तरह काम कर रहा था, देख सकते हैं यहाँ पर मार्केट इतना बड़ा कैंडल के बाद कंसोलिडेशन में, उसके बाद मार्केट ने गैप अप दिया है, पर मार्केट अभी ऊपर से रिजेक्ट हो रहा है। अगर जो कैंडल का जो लेट लो था, अगर उस पर रिटेस्ट हमें देखने को मिलता है तो ये भी काफ़ी अच्छा स्टॉक हो सकता है ट्रेड करने के लिए। यहाँ पर मुझे लगता है कुछ टाइम कंसोलिडेट होगा, अगर कंसोलिडेशन इसमें नहीं आता तो आपको हाई पे बाय करना है। हाई है ये वाला ऊपर वाला हाई वन टू थ्री सेवन के आसपास, तो उस पर बाय करना है आपको। क्यों? क्योंकि हाई पे बाय करना रिस्की उतना नहीं होता है, क्योंकि जैसा कि हमें पता है कि हम जो मार्केट में अभी वो एक बुल मार्केट है। मैं आपको बताता हूँ, आप देख सकते हैं यहाँ पर जो ये लेवल है वो रेसिंग तरह काम कर रहा है। सिमिलर वे में अगर मान लीजिए किसी ने एंट्री इस पर नहीं ली होगी, आप देख सकते हैं ये पुल बैक आया। अगर काफ़ी जिन लोगों ने इस लेवल पे किया होगा बाय, जो ऊपर वाला लेवल इस पे किया होगा बाय, यहाँ पर यहाँ देख सकते हैं काफ़ी अच्छा टारगेट अचीव हो रहे हैं यहाँ पर। सिमिलर वे में इसीलिए हाई पे बाय करना बहुत बेनिफिशियल होता है। तो जो अगला स्टॉक है वो है अशोक लेलैंड। मैं इसमें आपको वीकली टाइम फ्रेम में लेके जाता हूँ। इसमें मैंने कुछ इंपॉर्टेंट लेवल्स मार्क करके रखा हुआ है। आप देख सकते हैं ये आपके लिए एक रेंज है, यहाँ पर सिमिलर वे में वैसा ही रेंज है। जो ऊपर वाला जो लेवल है वो काफ़ी इंपॉर्टेंट एक रेजिस्टेंस है, वो पहला टारगेट होगा आपको अगर इसके ऊपर ब्रेकआउट मिलता है। पर कैंडल ने फ़िलहाल इसके नीचे क्लोजिंग दी हुई है, हो सकता है कुछ टाइम यहाँ पर एक दो कैंडल बनाए रेड, उसके बाद यहाँ ब्रेकआउट देखने को हमें मिल सकता है।
तो पहला टारगेट ये हो सकता है आपका। अशोक लेलैंड काफ़ी अच्छा स्टॉक है, फंडामेंटली भी काफ़ी स्ट्रॉन्ग है, तो ये अच्छा स्टॉक हो सकता है आपको ट्रेड करने के लिए। मुझे जहाँ तक लगता है कि ये इस टाइप के सपोर्ट में आएगा, उसके बाद हमें ब्रेकआउट इसमें देखने को मिल सकता है। तो काफ़ी सिंपल एनालिसिस है, आशा करता हूँ आपको समझ में आ रहा होगा। इस लेवल तरह रिएक्ट ये कर सकता है। तो काफ़ी सिंपल एनालिसिस है, आशा करता हूँ आपको समझ में आ रहा होगा। तो जो अगला स्टॉक है वो है सन टीवी नेटवर्क। आप देख सकते हैं कि मार्केट पूरे तरीके से एक डाउन ट्रेंड में था, उसके बाद मार्केट ने पेन टाइप का पैटर्न फॉर्म करके ब्रेकआउट हमें दिया है। तो ये भी काफ़ी अच्छा स्टॉक हो सकता है। ये वीकली एनालिसिस है, ना कि डेली। अगर इसे आपको ट्रेड करना है तो पोजिशनल ट्रेड कीजिएगा। आप देख सकते हैं कि ये मार्केट के लिए काफ़ी अच्छा एक रेजिस्टेंस है ये, इसीलिए हॉरिजॉन्टल लेवल जो होते हैं वो काफ़ी इंपॉर्टेंट एक सपोर्ट के अंदर काम करते हैं। क्योंकि आप जैसे कि आप जानते हैं कि अगर मान लीजिए कोई ट्रायंगल टाइप का पैटर्न का ब्रेकआउट में देखने को मिलता है, पर उसके ऊपर ये रेजिस्टेंस है। मान लीजिए ये एक ट्रायंगल पैटर्न हो रहा था फॉर्म यहाँ पर और उसका ब्रेकआउट मिला, तो ये लेवल ना रेजिस्टेंस तरह काम करता है। इसीलिए कब जब भी आप ट्रेड ले हॉरिजॉन्टल लेवल्स मार्क करके ले, क्योंकि वो प्रॉफिटेबल होता है, उससे आपको रिस्क भी कम रहता है पैसे को डुबाने का। सिंपली मैंने बताया जो ये पहला टारगेट होगा आपके लिए, उसके बाद जो टारगेट होगा ये, क्यों क्योंकि आप देख सकते हैं कि ये हेड एंड शोल्डर पैटर्न के बाद जो नेकलाइन फॉर्म हुआ ये, तो वो काफ़ी इंपॉर्टेंट एक सप्लाई जोन यानी कि एक रेजिस्टेंस है। और नीचे आप देख सकते हैं ये काफ़ी अच्छे सपोर्ट्स हैं। तो कहाँ करना है बाय आपको इसमें? अगर इस लेवल पे रिटेस्ट हमें देखने को मिलेगा तो बहुत अच्छा, अगर नहीं मिलता है तो इस लेवल पे हाई पे ही थोड़ा कंसोलिडेट होकर ये ब्रेकआउट ऊपर दे सकता है। तो जो अगला स्टॉक है वो है गोदरेज एग्रोवेट। मैंने पिछली वीडियोस में आपको बताया, इसमें हम देखेंगे वन डे में। आप देख सकते हैं उस पर मैंने काफ़ी इंपॉर्टेंट एक लेवल्स मार्क करके रखे हुए हैं। ये काफ़ी अच्छा पैटर्न में हमें ब्रेकआउट यहाँ पर हमें मिला, इसीलिए काफ़ी अच्छा मूव हमें देखने को अभी मिल रहा है। अब देख सकते हैं यहाँ पर भी मार्केट एक्यूमुलेट हो रहा था, सिमिलर वे में यहाँ पर भी मार्केट एक्यूमुलेट हो रहा था। तो इसमें आपको हाई पे बाय करना है। अगर रिटेस्ट वगैरह इसमें नहीं दिखता है तो छोटे टाइम फ्रेम में हम जाके चेक कर सकते हैं, वन आवर में, फोर्टी फाइव मिनट में। अगर आपको लगता है कि इसमें रिटेस्ट आ रहा है कोई भी सपोर्ट लेवल्स पे, इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस पे, तो काफ़ी अच्छे टारगेट आपको अचीव हो सकते हैं इसमें। अगर पूरी एनालिसिस की देखनी है तो पहले की वीडियोस आप चेक कर सकते हैं। अगर आपको लगता है मेरे चैनल से आपको हेल्प मिलेगी तो ज़रूर मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और बेल आइकन को दबाइए।